हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो मा यूटूब चैनल मेकफेस्ट आजना वीडियो मा आपड़े कीविरीते ओनलाइन एप्लिकेशन करवी GSECL नी जुनियर एंजिनियर तेमाज प्लांट अटेंडन्ट नी पोस्ट बाटे सो फ्रेंड्स, लेट्स बेगिन सव प्रथम GSECL नी वेबसाइट मा केरियर मा जाओ हाँ पेज मा तम्हें फ्रेंड्स जुई सको छो लिंक फॉर फिलिंग ओनलाइन एप्लिकेशन फॉर इस पोस्ट यह मा तमारे क्लिक करवानू रहे शे फ्रेंड्स, लोवर लेफ्ट कॉर्णर मा तम्हें बदी अडवेटाइजमेंट डिटेल मा जुई सको छो जे आपने आगला वीडियो मा अल्रेडी डिसकस करेली छे अने अपर राइट कॉर्णर मा एप्लिकेशन करवा माटे तमारे नियू यूजर उपर क्लिक करवानू रहे से नूज यूजर उपर क्लिक करया पस छी तमने आ प्रकार नूँपेज ओपन थसे आज ये तमारे इंस्ट्रक्षन ए केरफूली वाँची लेवानी छे ओन्लाइन एप्लिकेशन करती वक्ते तमारे फक्त बे डॉक्यमेंट्स अप्लोड करवाना रहसे ये तमारो पासपोर्ट साइज नो फोटोग्राफ औने सिगनेचर एनी फाइल साइज 50 की भी थीलाईने NCKB नी वच्चे होवी जुईए औने इजी पीजी फॉर्मेट मा होवा जुईए त्यार बात तमारे I have read उपर टिक करीने कंटिन्यू करवानू रहसे हवे तमारे अहीं तमारो mobile नंबर एंटर करवानू छे औने इए mobile नंबर एंटर करशो तो तमारा mobile मा ओटीपी आवसे जेथी करीने mobile नंबर ए verify थाई जासे अने त्यार बात verify मोबाईल करवानू रहसे हवे एक वार verification थाई ग्या पछी तमारे GSECL नी कई post माटे एपलाई करवानू छे हुँ अत्यारे हाल Plant Attendant for Mechanical Engineering माटे एपलाई करी रहे छुँ कोई एक स्टुडंट नो रेफरेंस लाईने जो कोई BE mechanical होए तो ते जुनियर एंजिनियर मेकेनिकल नी post माटे एपलाई करी सके छे इलेक्ट्रिकल होए तो इलेक्ट्रिकल माटे एपलाई करी सके छे त्यार बाद email id एंटर करया पज़े पासवर्ड सेट करवानों रहे से लास्ट मा तमारे security question एक सेट करवानों से जो तम्हें पासवर्ड फुली जाओ त्यारे आ question तम्हें use करी सको छो now enter the character which is shown in image and click the submit button अवे तम्हें screen उपर जुई सको छो friend congratulations you have registered successfully with your user id आ user id तमारे note-down करवानों छे पासवर्ड साथे औने तम्हें email पन एक मड़ी गयो अशे user id औने पासवर्ड साथे नो now next we are going to click here for login हाई तम्हें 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 user id औने पासवर्ड एंटर करीने लोगीन थवानू रहशे अवे तम्हें screen उपर जुई सको छो important instructions जे आपने पहला जुईती एज प्रोमाणी नी instruction फरीती आपनने बतावामा आवेली छे documents तम्हारे अप्लोड करवाना रहसे ये passport size photographs and signature HAPEG format मा पचास्ती NCKB नी बत्चे हाँ जरूरी छे then click to continue button now application form is open येमा तम्हारी personal details JV के first name, father's name, surname mother's name, date of birth, email id, id proof your category तम्हारी कैटेगरी मा चो SCVC open जो open category मा उतो unreserved select करवानू, your gender ये बदी details fill up करवानी रहसे प्राइब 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 आइडेंटिफिकेशन टाइप मा तम्हे जो ना करता हुए तो no उपर क्लिक करवानू छे registered in employment exchange जो रोजगार खाता मा तमारू registered होए तो yes आपो अन्हे ना registered करेलू होए no आपी सको छो marital status then nationality preference language तम्हें इंग्लीज अत्पद बुजराती बेमाई थी कुई पणे language select करी सको छो are you employee of guvnl जो तम्हें employee ना होए तो no करी सको छो आप मा तमारे declaration आप पानू छे के तमारा family में थी कोई retired employee guvnl मा तो यहमा no करी सको छो date of birth तमारे enter करवानी रशे next detail माझे तमारे address permanent address enter करवानी जे आपर आदार काड 1 2 1 2 2 2 3 2 3 4 4 5 10 एड्रेस मां सेम एस पर्मेनेंट एड्रेस करीने सेव एन कंटीन्यू करवानू रहे शे हवे सेकंड पेज छे एजुकेशन क्वालिफिकेशन नू जेमा दसमा ना रिजल्ट अने डिपलोमा ने रिजल्ट नी डीटेल एंडर करवानी छे तो फर्स्ट तमें जोई सको छो एससी एमान नेम ओफ इंस्टिटुशन तमारी स्कूल नू नेम देन नेम ओफ बॉड गुजरात सेकंडरी एंड हायर सेकंडरी एजुकेशन बॉड आफ कांतिनगर तमारू टैन्थ पासिंग यर सिलेक करवानू छे एंड इक्विवेलेंट परसंटेज एंटर करवाना छे अवे फ्रेंड्स आईए खास द्यान राखवान हुए छे के जो तमें जूनियर एंजिनर नी पोस्ट माटे एप्लिकेशन करी रहा होए तो तमारे एचसी 12 नी डिटेल एंटर करवानी रह से जो तमें प्लांट एटेंडन्ट पोर डिप्लोमा नी जाहरात माटे एप्लिकेशन करी रहा हो तो तमारे डिप्लोमा नी डिटेल एंटर करवानी रह से तो लेट्स फिनिस दिटेल्स वे फ्रेंड्स तम्हें जो ही सको जो ग्रेड सिस्टम जो तम्हें डिप्लोमा शीचे पीए एंटर करवानी मागता हो तो तमारे शीचे पीए एंटर करवानी रह से पच्छी ए सीची पीए ने तमारे एक्विवेलेंट परसंटेज मां कनवर्ट करवानों छे तो फर्स्ट वे एंटर दसी जीची पीए अब स्टूडन्ट तेन वे विल कनवर्ट इन परसंटेज जो फ्रेंड्स तमने तमारों सीची पीए खबर न होय तो आ वेबसाइट उपर थी तमने तमारों सीची पीए जानी सको छो Now you can see your CGPA in first column, 8.52 हवे तमारा CGPA ने equivalent percentage मा convert करीने लखवाना छे तो directly तम्हें Google मा CGPA to percentage calculator search करीने तम्हें directly तमारा CGPA ने percentage मा convert करीने लखी सको छे हवे आई ग्रेजिवेशन नी डिटेल डिपलोमाला स्टूडन्टने लागू नहीं पड़े ये जे जुनियर एंजिनियर बीई मिकेनिकल अथ पदो बीई इलेक्ट्रिकल असे त्याने ग्रेजिवेशन नी डिटेल बरवानी रहाशे अई तमारे एक बाबत नूँ द्याने राखवानू छे के फाइनल एर मा कुई एटी गटी न होवी जोए ये तमारे डिकलरेशन आपीने सेव एन कंटीन्यू करवानू रहाशे थर्ड जे पेज छे वर्क एक्सपिरेंस नूँ छे हाल मा तमारो कुई एक्सपिरेंस नीए तमारो फ्रेशर केंडिडेट तरीके पन एपलाई करी सको छो आपेज मा तमारे तमारो फोटोग्राप्स अपलोड करवानू छे जनी फाइल जे पीजी फॉर्मेट अने साइज 50 केबी थी लईने 50 केबी नी बच्चे होवी जरूरी छे जो तमारा फोटो नी साइज वदार होए तो ओनलाइन तम्हें अनी साइज रिड्ड्यूस करी सको छो इमेज साइज रिड्ड्यूसर सर्च मारवानू छे तमारो फोटोग्राप्स अहीं ड्रेग और ड्रॉप करवानू छे see you can change your size by percentage और by pixels तमारे ही percentage करीने Resize करवानी रेसे तो तमारो फोटो साइज ए 78K बिनो जे बनी गयो शे यहने डाउनलोड करवानो रहेश है अने अहीं अपलोड करवानो छे एक वार फोटो अपलोड थाई गया बाद सेव एन कंटीन्यू बटन पर क्लिक करवानो अने टीवी जरीते सिगनेचर ने अपलोड करवाना छे नेक्स्ट सेव एन कंटीन्यू बटन पर क्लिक करवानो रहेश है जे थी करीने तम्हें जे आको फोर्म भर्यू छे त्यानू तम्हें प्रिब्यू जोई सक्सो बतीच डिटेल्स ने डिटेल माँ वेरिफाई करीलो के डिटेल्स तम्हें ओके भरी से तम्हारू नाम एस पर आथार काड प्रमाण चेक के नहीं, मोबाइल नंबर तम्हारो, इमेल आईडी, एड्रेस, और डिटेल्स ने वेरिफाई करी दो त्यार बाद आप अज डिकलेरेशन उपर तम्हारे टिक मार्क करवानु रहेशे, कि बतीच डिटेल्स एस पर माई नॉलेज मैं फुल्फिल करी छे यह तम्हारे डिकलेर करवानु रहेशे, तो बताज टिक मार्क से जे चार, ये चारे चार उपर टिक मार्क करवानु रहेशे देन, प्रोसेड फॉर फाइनल सब्मिशन आप फॉर्म एक वार सब्मिट बतान उपर क्लिक करया पजी तम्हें फी पेमेंट करवानी छे जो तम्हें अन्रिजावड कैटेगरी मां सेलेक करवानी छे मिन्स उपन तो तम्हारे 500 फी पेमेंट करवानी छे जो तम्हें result candidate हसो अथवा PWD candidate हसो तो तम्हारे 250 payment करवानूं रहसे आई तम्हें fee debit card द्वारा अथवा internet banking द्वारा अथवा इंटरनेट बेंकिंग द्वारा अथवा भीम UPI application द्वारा पन्हें पेमेंट करी सको छो फी भरीजी का पच्छी तम्हें स्क्रीन उपर जो ही सको छो यू हैव पेड सक्सेस्फुली थेन क्लिक टू डैश्बॉर्ड बटन गो टू डैश्बॉर्ड अहीं तम्हारे application form अम्हें फिनी रिसिप्ट डाउनलोड करी रहानी रहसें तम्हें सक्सेस्फुली पेमेंट रिसिप्ट अन्हे एप्लिकेशन फॉर्म ये बन्हें डाउनलोड थाई गया छे जे तम्हें स्क्रीन उपर जो ही सको छो so friends thanks for watching this video if you have any doubts then please comment us or mail us thanks again